विषय संस्कृत पाठ चतुर्थ पाठ कल्पतरु, कक्षा नवम, तिथि बारह आठ दो हजार बीस, दिन बुधवार। मैं आचार्य सत्यप्रकाश झा। प्यारे छात्रों, आज हम आपको कल्पतरु के कहानी का कहानी को पढ़ाने के लिए जा रहा हूँ। कल्पतरु, कल्प का अर्थ होता है युग और तरु का वृक्ष, अर्थात युगों से जो वृक्ष है स्थित उसे कल्पतरु कहा जाता है। तो यहाँ पर है अस्ति हिमवान नाम सर्वरत्न भूमि नगेंद्र, सभी रत्नों की भूमि स्वरूप जो हिमालय है वह नगेंद्र अर्थात क्या है, राजा है। किसका राजा है हिमालय? तो पर्वतों का राजा हिमालय है। तस्य शानोपरि विभक्ति कंचनपुर नगरम नाम नगरम। तस्य शान ऊपरी, उनके ऊपर में कंचनपुर नाम का नगर था। तत्र जीमूत केतु रीति श्रीमान विद्याधर पति वसति अस्म। वहाँ विद्याधरों का स्वामी जीमूत केतु रहता था। तस्य गृह उद्याने कुल क्रमागतः कल्पतरुः स्थितः। उनके गृह उद्यान अर्थात घर की जो वाटिका है उसमें कुल क्रमागत अर्थात वंश परंपरा पर से ही आधारित कल्पतरु स्थित है, अर्थात उस उद्यान की शोभा को बढ़ा रहा है। स राजा जीमूतकेतुः तम कल्पतरुम आराध्य तत्प्रसादात् च बोधि सत्वांश संभवम जीमूतवाहनम नाम पुत्रम प्राप्नोत्। वह राजा, कौन राजा? जीमूत केतु कल्पतरु की कल्पतरु की आराधना करके और उनकी बोधि बोधिसत्व जो है अर्थात उनकी आशीर्वाद जो है प्राप्त किया और उन आशीर्वाद से उनके उनको एक पुत्र हुआ जिनका नाम रखा जीमूत वाहनम अर्थात जीमूत वाहन। स महान दानवीर सर्वभूतानुकंपी च अभवत्। वह महान दानवीर सभी विद्याओं में कुशल था। तस्य गुणैः प्रसन्न स्व सविवेश प्रेरितः राजा कालेन संप्राप्त यौवनम तम यौ राज्ये अभिषिक्तान। अब जीमूतवाहन ने उस दानवीर प्राणियों पर जो रक्षा करने वाला उसका पुत्र था जीमूतवाहन, उनके गुणों से प्रसन्न होकर अपने मंत्रियों के द्वारा प्रेरित होकर मंत्रियों के द्वारा कहने पर उसको राजा अर्थात युवराज के पद पर राज्याभिषेक कर दिया। यौवराज्ये स्थितः सह जीमूतवान कदाचित हितैषिभिः पितृमंत्रिभिः उक्तम। अब युवराज पद पर स्थित जीमूतवाहन को एक बार हितैषी तथा अपने पिता के मंत्रियों ने कहा, क्या कहा? तो युवराज अर्थात युवराज, यो अयम सर्वकामदः कल्पतरुः तब उद्याने तिष्ठति स तब सदा पूज्य। कहा जी आपके जो उद्यान है, आपका जो वाटिका है, घर की वाटिका, गृह की वाटिका है, उसमें सभी काम अर्थात सभी मनोकामनाओं को पूर्ति करने वाला कल्प वृक्ष है। और सह तदा पूजनीय, और वह हमेशा पूजनीय है। अस्मिन अनुकूले स्थिते शक्रोऽपि नास्मान बाधितुम शक्नुयात् इति। इसके अनुकूल रहने पर अर्थात कल्पतरु से आपको आशीर्वाद जो प्राप्त होगा वह इंद्र भी आपको पराजित नहीं कर सकेगा। इसलिए कल्पतरु का आशीर्वाद जो है वह चिरंजीवी रहता है और उसे किसी भी प्रकार की कोई कठिनाई नहीं होता है। अब हिमवान अर्थात हिम का अर्थ होता है बर्फ और वान मतलब बर्फवान, अर्थात बर्फों के ढके हुए सतह से जो है उससे क्या बनता है? हिमालय। और उसकी जो भूमि है नगेंद्र, नगेंद्र मतलब क्या होता है? पर्वतराज अर्थात नगजोर इंद्र। अब है तश मतलब उनका,
धनु सात किलो थैला खरीद।
अश्मा उद्याने वाटिका विभक्ति सुशोभित है। संप्राप्य प्राप्त असिक्तवान अभिषेक्या शक्रः इंद्रः बाधितुम बाधित करना। युवराज युवराज राजकुमार, सर्वकामदः सभी कामनाओं की इच्छा करने वाला, कल्पतरु स मतलब वह, तदा तब मतलब अब, सदा मतलब सभी समय, पूजनीय है, पूज्य मतलब पूजनीय है। इस तरह आपको एक गद्यांश पढ़ाया गया। आप इसको कम से कम गृह कार्य के अंतर्गत दस बार पढ़ेंगे। शेष शुभ हो।